Assalamu alaikum, Hello my YouTube friends, आज हम यह बहुत खुबसरा सा neckline बनाएंगे, आप इसे V के उपर भी बना सकते हैं, गोल गले के उपर भी बना सकते हैं और इस तरह से style बना के भी आप इसे बना सकते हैं यह वाले जो circle लगाया है, 2 cm का है, इसमें यह मैं anchor के thread ही use कर रही हूँ, 268 इसका number है, इसके 6 strands ही use कर रही हूँ और यह regular neat है, अगर आप शपून के उपर बना रहें तो फिर आप 3 strands use करेंगे, यह stem stitch है, इसे outline stitch भी करते हैं, कर रहें यह ड्जयग्स यह लिए इसको को का का झाल झाल यह हम फ्लाइ स्टिच के साथ बनाएंगे अब यह इसका लूप साब बना लें ऐसे यह लूप है तो यूँ ऐसे हम करेंगे जैसे चेन स्टिच का करते हैं झाल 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 यहां पर अगर आप चाहें तो फ्रेंच नौट्स बना सकते हैं अदरवाइस आप पल्स भी लगा सकते हैं यह अज। यह इसके तो यह काल हैं तो यह पर किसी बिए किरिट हें यह को अगर यह किरिई हैं तो यह यह बाल यह के आप यह सकते हैं यह प्लयst झाल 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 इसी तरीके से हम ये वाले flowers भी बना लेंगे अगर आप चाहें तो इन दोनों में same color use कर लें और ये वाले जो दोनों हैं साइट ये इन में different colors आप ये ये युज कर सकते हैं अप ये ये या पर पर बिद आप बना सकते हैं ये था हमारा आज का खुबसरा सा फमार फ्लाबर अपनों का बहुत पसान आएगा प्ली इसे फैमिल और फ्रेंट के साथ शेयर करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मेरे फेस्बूक पेज को लाइक करें थेंक यू